नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं रोहित भार्गव, मध्य प्रदेश के सबसे शानदार YouTube channel new Atulya academy के YouTube channel पर आप सभी का दिल खोल के स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, मैं आज यहां पर बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो चर्चाओं में रहने वाला है बजट, आज और कल पूरे दिन चर्चाओं में रहने वाला टॉपिक बजट, इस पर हम यहां पर बात करेंगे। तो दोस्तों, आप जो भी विद्यार्थी सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए दोस्तों एकदम सटीक एनालिसिस लेकर आया हूं मैं बजट का। वैसे तो दोस्तों बजट का वर्तमान जीवन में बहुत ही ज्यादा उपयोगिता है, लेकिन अगर हम सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से हमारे लिए यहाँ के हर एक बिंदु इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, इस महत्वपूर्ण बिंदु पर मैं आप लोगों को एक एक बात समझाऊंगा यहाँ पर बजट की। तो शुरुआत करता हूं दोस्तों मैं बजट से। तो दोस्तों आम भाषा में हम शब्द का प्रयोग करते हैं बजट। तो दोस्तों वास्तविक रूप में दोस्तों ये बजट है क्या? बजट का वर्णन क्या किसी किसी अनुच्छेद में है? क्या संविधान में इसका वर्णन है? नहीं दोस्तों, ऐसा हमको कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों बजट की बात करूं उससे पहले मैं आप सभी के सामने एक अनुच्छेद की बात करना चाहूंगा। यहां पर अनुच्छेद दो सौ छाछठ। जी हां, आप सोच रहे होंगे सर सर ये नहीं बोल रहे हैं कि बजट इस भाषा का शब्द है। जैसा कि दोस्तों आप जो अभी जो चल रहा है दोस्तों, जो पढ़ रहे हो आप, उसके अलावा मैं थोड़ा हटकर मैं आप लोगों को यहां पर बताऊंगा कि एक निधि होती है दोस्तों, संचित निधि। आपने पढ़ी होगी संविधान के अनुच्छेद दो सौ छाछठ में एक निधि का वर्णन है, संचित निधि। तो यह संचित निधि क्या है, इस संचित निधि का संबंध बजट से क्या है? तो चलिए दोस्तों इसी पर मैं बात करूंगा यहां पर आप सभी के सामने कि संचित निधि आखिर क्या है। तो आपने सुना होगा दोस्तों संविधान का अनुच्छेद दो सौ छाछठ, अनुच्छेद दो सौ छाछठ जिसमें वर्णन है संचित निधि का। मेरे दोस्त बने रहना, फिर आऊंगा मैं आप लोगों के सामने बजट की बात लेकर, ठीक है। तुरंत लिंक हो जाएगी चीज दोस्तों, ठीक है। जो दोस्तों वास्तविक चीज है मैं वो आपको यहां पर बताने जा रहा हूं। संचित निधि संविधान के किस अनुच्छेद में है? दो सौ छाछठ। तो दोस्तों सरकार को, जो वर्तमान की सरकार है, सरकार को जितनी भी, सरकार के पास जितनी भी आय आती है दोस्तों, क्या आती है? आय, ठीक है, या सरकार की जितनी भी प्राप्तियां हैं, ठीक है, वो जमा होती है दोस्तों किसमें? संचित निधि में, जो हम कर देते हैं, ठीक है, हमारे कर से जो सरकार को आय प्राप्त होती है या अन्य माध्यमों से जो सरकार को आय प्राप्त होती है, जो इनकम प्राप्त होती है सरकार को मेरे दोस्तों, वो कहां जमा होती है मेरे दोस्त? संचित निधि में। कहां पर जमा होती है? संचित निधि में। और संचित निधि का वर्णन है अनुच्छेद दो सौ छाछठ में। और हमें इस संचित निधि से, और हमें इस संचित निधि से अगर एक रुपया भी निकालना है, इस संचित निधि से हमें अगर एक रुपया भी निकालना है तो हमको परमिशन लेना पड़ेगी मेरे दोस्त संसद की। किसकी? संसद की। तो दोस्तों समझना अब मेरी बात, वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए, वर्ष 2022-23 के लिए दोस्तों सरकार जो खर्च करेगी, सरकार जो खर्च करेगी वर्ष 2022-23 के लिए जो सरकार खर्च करेगी और ये खर्च का जो पैसा निकालेगी वो कहां से निकालेगी? संचित निधि से। मेरे भाई कहां से? संचित निधि से। और यही संचित निधि का वर्णन है अनुच्छेद दो और इसी संचित निधि से उसको पैसा निकालना है। इसके लिए वो दोस्तों लाएगी वार्षिक वित्तीय विवरण। क्या लेकर आएगी दोस्तों? वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे आप आज के समय में नाम दे रहे हो, क्या नाम दे रहे हो? बजट का। किसका नाम दे रहे हो दोस्तों? बजट का। तो समझ में आई बात दोस्तों, यह है दोस्तों कि बजट एक प्रकार से क्या है दोस्तों? वार्षिक वित्तीय विवरण, जो हमको 2022-23 के लिए जो खर्च, पैसा जो खर्च करना है, ठीक है, जो पैसा खर्च करना है, इसकी जो हमको अनुमति मांगना है या जो ये पैसा हमको निकालना है, तो इसकी अनुमति मांगेंगे दोस्तों हम कहां से? संसद से। कहां से? संसद से। जो वर्तमान सरकार है दोस्तों, जिसका लोकसभा में बहुमत है, उसी के मंत्री द्वारा क्या प्रस्तुत किया जाता है दोस्तों? बजट प्रस्तुत किया जाता है। जैसा कि आप सभी को पता है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा चौथा क्या प्रस्तुत किया गया दोस्तों? बजट। तो चलिए दोस्तों मुद्दे की बात करते हैं, जो आपने यहां पर शब्द सुना है कि बजट आखिर है क्या। चलिए तो बात करते हैं दोस्तों हम यहां पर सबसे पहली बात, ठीक है, कि बजट एक लाइन में परिभाषा की बात, एक लाइन में बात करूं मैं, ठीक है, परिभाषा के रूप में सरकार की जितनी आय है और सरकार जितना खर्च करती है, सरकार की आय और व्यय का विवरण, सरकार की आय और व्यय का विवरण मेरे दोस्त, ठीक है, यहां पे लिखा है, देखो परिभाषा में देख पा रहे हो आप कि सरकार की आय और व्यय का विवरण क्या कहलाता है? बजट। क्या कहलाता है मेरे दोस्त? बजट। और दोस्तों ये आय और व्यय का विवरण जिस प्रपत्र में एकत्रित किया जाता है, जिस प्रपत्र में जो आय है और जो खर्च कर रहे हैं व्यय, जिस प्रपत्र में एकत्रित किया जाता है उससे ही आप क्या कहते हो? बजट कहते हो। जैसा कि मैंने आप लोगों को यहां पर कहा था कि संविधान में कहीं भी बजट शब्द का उल्लेख नहीं है। फिर किसका उल्लेख है? संविधान का अनुच्छेद 112 ये लिखा है दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र किया गया है, कहीं पर भी बजट का जिक्र नहीं किया गया है। अब आपकी पारंपरिक भाषा की ओर आता हूं, जो आप कल और आज से सुनते आ रहे हो कि बजट फ्रांसीसी शब्द बुजेट से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। जी हां, जिसका इंतजार कर रहे थे, ये रहा वो शब्द कि जो बजट है दोस्त, बजट फ्रांसीसी या फ्रेंच भाषा का शब्द है, ठीक है, फ्रेंच भाषा का शब्द बुजेट से मिलकर बना है। किससे मिलकर बना है? बुजेट से मिलकर बना है। इसका अर्थ होता है दोस्तों चमड़े का थैला। इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? चमड़े का थैला। समझने वाली बात है यहां पर कि चमड़े का थैला किसका अर्थ है, तो फ्रांसीसी शब्द या फ्रेंच भाषा का शब्द बुजेट से मिलकर बना है। अब दोस्तों ये जो बजट है दोस्तों, ये बजट दोस्तों राष्ट्रपति की सिफारिश से, किसकी सिफारिश से? राष्ट्रपति की सिफारिश से संसद के दोनों पटल अर्थात लोकसभा और राज्यसभा में प्रस्तुत किया जाता है। तो चलिए मैं इसको यहां पर समझाता हूं। तो राष्ट्रपति प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए, जैसे अभी कौन से वित्तीय वर्ष के लिए, 2022-23 के लिए, किसके लिए? 2022-23 के लिए संसद के दोनों सदन, अभी मैंने कहा था संसद के दोनों सदन अर्थात क्या, लोकसभा और राज्यसभा के समक्ष भारत सरकार की उस वर्ष के लिए प्राकलित प्राप्तियों और व्यय का क्या रखवाता है, विवरण रखवाता है, जिसे इस भाग में अनुच्छेद 112 के तहत क्या कहा जाता है, अनुच्छेद 112 के तहत कहा जाता है वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। तो मेरे दोस्तों बजट से पहले दोस्तों राष्ट्रपति एक आपका अभिभाषण भी देता है दोस्तों, और राष्ट्रपति ही दोस्तों इसे संसद के दोनों पटलों पर रखवाता है, अर्थात क्या दोस्तों, लोकसभा और राज्यसभा। जैसा कि आप सभी को पता है संविधान का अनुच्छेद, ठीक है, आर्टिकल 79 में संसद का वर्णन किया गया है, और इसी संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। चलिए तो मैं उम्मीद कर रहा हूं आप एक एक बात यहां पर समझते जा रहे होंगे। फिर आगे बढ़ते हम आगे की कहानी सुनो यहां पर। अब शब्द दोस्तों यहां परीक्षा में प्रश्न आता है कि भारतीय बजट का जनक कौन है? स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री, गणतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री। तीनों बात मैं पहले ही आपके सामने रख देता हूं कि भारतीय बजट के जनक कहा जाता है दोस्तों। यहां पर, यहां पर आपके भारतीय बजट के जनक कहे जाते हैं दोस्तों जो बहुत फेमस व्यक्ति जिसका नाम क्या है, जेम्स विल्सन। क्या नाम है? James Wilson. वहीं स्वतंत्र भारत के बजट, स्वतंत्र भारत का पहली बार बजट प्रस्तुत किया था आर के षणमुखम शेट्टी ने, और गणतंत्र भारत का बजट प्रस्तुत किया था जॉन मथाई ने। तो चलिए मैं आपके सामने यहां पर आगे की विस्तृत रूप से कहानी लेकर चलता हूं। तो जैसा कि बजट फ्रांसीसी भाषा का शब्द है दोस्तों, जिसका अर्थ हो, फ्रांसीसी भाषा का शब्द है बुगेट से बनकर बना है या बुजेट से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। किसका थैला? चमड़े का थैला। तो दोस्तों भारत में पहला बजट, भारत में पहला बजट, ठीक है, पहला बजट 1860 में, 7 अप्रैल 1860 में स्कॉटलैंड का अर्थशास्त्री, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री है, स्कॉटलैंड का प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और राजनीतिज्ञ जेम्स विल्सन ने ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से पेश किया था। कौन सी कंपनी की तरफ से? जी हां, सही सुन रहे हो आप, ईस्ट इंडिया कंपनी जो 31 दिसंबर 1600 को कहां आई थी? भारत में। तो इसी ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से पहला बजट किसने पेश किया था दोस्तों? जेम्स विल्सन ने। इसी कारण इसी जेम्स विल्सन को भारतीय बजट का क्या माना जाता है?
जनक क्या माना जाता है? भारतीय बजट का जनक किसे माना जाता है या भारतीय बजट का संस्थापक किसे माना जाता है? जेम्स विल्सन को, ठीक है। तो इसने प्रस्तुत किया था ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से। और स्वतंत्र भारत का, जैसे मैंने आप लोगों के सामने अभी कहा, स्वतंत्र भारत का पहला बजट, तारीख याद रखना दोस्तों, 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रस्तुत किया था वित्त मंत्री आर के षणमुखन शेट्टी, आर के षणमुखन शेट्टी साहब ने, ठीक है, पहला बजट प्रस्तुत किया था। अर्थात दोस्तों स्वतंत्र भारत का उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहला बजट प्रस्तुत किया था 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। वहीं दोस्तों हम याद रख सकते हैं कि 1950 के बाद, कब दोस्तों? 1950 के बाद, ठीक है, अर्थात गणतंत्र भारत का, गणतंत्र भारत का पहला बजट, गणतंत्र भारत का, गणतंत्र भारत का पहला बजट, गणतंत्र भारत का पहला बजट प्रस्तुत किया था दोस्तों जॉन मथाई ने। किसने प्रस्तुत किया था? जॉन मथाई ने, ठीक है। ये दोनों, ये दोनों तथ्य दोस्तों कहीं ना कहीं हमारी परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी होंगे यहाँ पर, ठीक है। तो स्वतंत्र भारत का पूछे आप लोगों से यहाँ पर तो षणमुखन शेट्टी साहब, और गणतंत्र भारत का दोस्तों तो किसने किया था? जॉन मथाई ने किया था। और भारतीय बजट के जनक तो आप लोगों को पता है जेम्स विल्सन साहब, ठीक है। तो दोस्तों ये तीनों के तीनों तथ्य हमारी परीक्षा के दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हमको याद होना चाहिए और इनके बारे में हमको पता होना चाहिए। तो चलिए साहब आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे की बात क्या, तो दोस्तों बात कई बार दोस्तों ये ऐतिहासिक दृष्टि की बात कर रहे हैं हम लोग, तो कई बार प्रश्न बन जाता है कि सबसे ज्यादा बार बजट प्रस्तुत किसने किया, तो सबसे ज्यादा बार अर्थात 10 बार, कितनी बार दोस्तों? 10 बार बजट प्रस्तुत करने वाले वित्त मंत्री रहे। कितनी बार? 10 बार बजट प्रस्तुत करने वाले या सबसे ज्यादा बार बजट प्रस्तुत करने वाले वित्त मंत्री रहे यहाँ पर मोरारजी देसाई। कौन रहे हैं दोस्तों? मोरारजी देसाई। और महिला, देखो यहां पर लिखा है दोस्तों महिला वित्त मंत्री के रूप में किसने दोस्तों? महिला वित्त मंत्री के रूप में पहला बजट प्रस्तुत किया था इंदिरा गांधी जी ने। किसने प्रस्तुत किया था? इंदिरा गांधी ने। तो सबसे ज्यादा बार दोस्तों पूछ ले आप लोगों से तो मोरारजी देसाई ने, और वित्त मंत्री, महिला वित्त मंत्री के रूप में पूछ ले आपसे इंदिरा गांधी ने। किसने? इंदिरा गांधी ने दोस्तों 1970 के दशक में प्रस्तुत किया था। यह भी हमको याद होना चाहिए। कब दोस्तों? 1970 के दशक में। सर हमने तो सुना है दोस्तों कि सर हमने ऐसा सुना है कि भारत की पहली, पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री तो रही है निर्मला सीतारमन जी। सर जी मेरे दोस्तों बहुत सही सुना है आपने, बढ़िया, ठीक है, बहुत सही बात है ये। पूछे आपसे कि भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन है, पूर्णकालिक वित्त मंत्री का नाम पूछे तो आप मेरे दोस्तों लिखना है इसके बारे में, क्या नाम है इनका? निर्मला सीतारमन। और दोस्तों प्रधानमंत्री रहते हुए दोस्तों वित्त मंत्री के रूप में बजट प्रस्तुत किया था यहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के द्वारा। तो दोस्तों पहली पूछे तो आप लोगों से लगाना है आपको इंदिरा गांधी, और पूर्णकालिक पूछे आप लोगों से तो आप लगा देना मेरे दोस्त, किनका नाम लगा देना आप यहाँ पर पूर्णकालिक के रूप में निर्मला सीतारमन। और इन्होंने अपने कार्यकाल का चौथा बजट हाल ही में प्रस्तुत किया। अब दोस्तों बात बनती है कि सर जो वर्तमान का बजट है, ठीक है, चलिए दोस्तों मैं इतना थोड़ा सा आप इसको लिख लीजिए, साइड हो जाता हूं, ठीक है, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बच्चों की शिकायत होती है कि कि सर हम लिख नहीं पाते हैं, तो इतना आप स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब मैं बात कर रहा हूं इतिहास की, तो चलिए अपन इतिहास की दृष्टि से एक और तथ्य देख लेते हैं। सुनना मेरी बात ध्यान से दोस्तों। क्या होता है कि 1921 में, कब? 1921 में एक कमेटी बनती है, एक वर्थ कमेटी। क्या नाम है उसका? एक वर्थ कमेटी। इसी कमेटी की सिफारिश पर, इसी एक वर्थ कमेटी की सिफारिश पर 1924-25 में, कब दोस्तों? 1924-25 में दोस्तों, 1924-25 में होता क्या है कि जो आपका आम बजट है, कौन सा बजट है दोस्तों? आम बजट है। ये आम बजट और दोस्तों आपका रेलवे बजट, कौन सा? रेलवे बजट, इन दोनों को कर दिया जाता है दोस्तों अलग अलग। क्या कर दिया जाता है? अलग अलग, ठीक है। तो एकवर्त कमेटी बनती है 1921 में, इसी कमेटी की सिफारिश पर, किसकी दोस्तों? इसी कमेटी की सिफारिश पर आपका जो रेल बजट है उसको आम बजट से पूर्ण रूप से क्या कर दिया जाता है दोस्तों? अलग कर दिया जाता है 1924-25 में। और दोस्तों आगे 2017 में, 2017 में दोस्तों विवेक देवराय समिति की सिफारिश पर, कब की, कौन सी समिति की सिफारिश पर? विवेक देवराय समिति। ये तथ्य भी याद रख ले कि विवेक देवराय समिति, विवेक देवराय समिति, ठीक है, विवेक देवराय समिति 2017, ठीक है, विवेक देवराय समिति की सिफारिश पर 2017 में, कब दोस्तों? 2000, विवेक देवराय समिति की सिफारिश से 2017 से दोस्तों, 2017 से रेल बजट और आम बजट को <coughs> एक साथ प्रस्तुत किया जा रहा है, ठीक है। सिफारिश पर रेल बजट को आम बजट में रेल बजट को आम बजट में मिला दिया जाता है और अब दोस्तों 2017 से रेल बजट और आम बजट साथ साथ प्रस्तुत किए जा रहे हैं। तो दोस्तों ये प्रश्न भी इतिहास की बात हो रही है, तो मैंने बजट की आप लोगों को यहां पर बात कर दी। दोस्तों इतने तथ्य बताऊंगा आपको जो वर्तमान में पूर्ण रूप से सरल भाषा में हर एक चीज में आप लोगों को यहां पर समझाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों पूछे आपसे एकवर्त कमेटी कब बनी? 1921 में। इसी कमेटी की सिफारिश पर आपका रेल बजट और आम बजट दोनों को क्या कर दिया गया? अलग अलग कर दिया गया। लेकिन 2017 से दोनों बजट को आपस में मिला दिया गया एक समिति के द्वारा। उस समिति की सिफारिश, कौन सी समिति की सिफारिश के आधार पर? तो विवेक देवराय समिति की सिफारिश पर। चलिए बढ़ते हैं आगे दोस्तों। उम्मीद करता हूं इतनी चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी। दोस्तों ये जो मैं बिंदु आप लोगों को बता रहा हूं ये आपकी प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, इंटरव्यू तीनों के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर आप, आप किसी दोस्तों वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वहां पर भी यहां से प्रश्न बन जाएंगे। चलो बढ़ते हैं आगे, हम लोग बात करते हैं दोस्तों, समझ, समझना यहां पर। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो केंद्रीय बजट 2022-23, ठीक है, केंद्रीय बजट 2022-23 जो प्रस्तुत हुआ इसको कहा, क्या कहा गया? अंतरराष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष।
ठीक है, निर्मला सीतारमन जी ने कहा कि जो 2022-23 है हम इसको घोषित करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष। अब दोस्तों इस बजट में सस्ती चीजें क्या हुई और महँगी चीजें क्या हुई, तो दोस्तों ज्यादा समझने वाली बात यहां पर है कि हम जो भाई दैनिक जीवन में हमारे उपयोग में आने वाली चीजें है वो कौन कौन सी सस्ती हुई इस बजट में। तो चलो उसी की बात करते हैं हम दोस्तों यहाँ पर। तो पहली बात तो समझना कि 2022-23 को बजट में कौन सा वर्ष घोषित किया, अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष। तो सस्ता क्या हुआ इसमें दोस्तों, मोबाइल, मोबाइल का सस्ता हो गया दोस्तों चार्जर, ठीक है, खेती का सामान, साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल फोन भी सस्ते हुए हैं, टेंशन मत लो, ठीक है, चार्जर लोगे और फोन भी ले लेना आप, ठीक है। तो हीरे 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 के जो गहने हैं दोस्तों, फुटवेयर, जूते चप्पल वगैरह, विदेश से आने वाली मशीन, कपड़ा, ठीक है, चमड़ा, ये सब क्या हुआ है दोस्तों, सस्ता हुआ है। और महंगाई में दोस्तों देखेंगे अपन महंगा क्या हुआ, आर्टिफिशियल ज्वेलरी, ठीक है, विदेशी छाते जो आप स्पीकर बजाते हो, loud speaker, headphone, earphone, smart meter, x-ray machine, ये सब महंगी हुई है। तो कुछ चीजें सस्ती भी हुई है, कुछ चीजें महंगी भी हुई है। और अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष हमको मेरे भाई याद रखना है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। अब दोस्तों जो दोस्तों आपका जो बजट है दोस्तों, ये बजट दोस्तों प्रस्तुत किया है दोस्तों एक फरवरी को। कब प्रस्तुत किया है समझना मेरी बात यहां पर, एक फरवरी को दोस्तों बजट प्रस्तुत किया गया है और किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है, निर्मला सीतारमन के द्वारा, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर दो चार तथ्य जो महत्वपूर्ण है यहां पर, 2017 से दोस्तों 2017 से लगातार बजट कब से किस तारीख को प्रस्तुत किया जा रहा है दोस्तों, एक फरवरी को, ठीक है। और ये जो बजट था कौन से वर्ष के लिए, दो हजार बाईस-तेईस के लिए निर्मला सीतारमन ने अपने कार्यकाल का, मैंने पहले ही बताया था आपको, चौथा बजट पेश किया है। और दोस्तों ये कौन से नंबर का, ये दूसरा पेपरलेस बजट है। पेपरलेस बजट अर्थात यहां बात करूं मैं डिजिटल बजट है। कैसा है, डिजिटल। इसमें किसी भी प्रकार के पेपर का उपयोग नहीं किया गया। जो हमारी वित्तीय मंत्री है उन्होंने दोस्तों एक टैब के रूप में, एक टैब के द्वारा पूरा बजट प्रस्तुत, पूजा पूरा का पूरा बजट प्रस्तुत किया पड़ा था, ठीक है। यानी ये पेपरलेस, इसमें पेपर का उपयोग नहीं किया गया था। इस बजट की खास बात है दोस्तों, इस बजट में हमने चार स्तंभों की बात करी। कितने स्तंभों की? चार। मुख्य परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, सुन लेना यहां पर। पहला समावेशी विकास, यहां पर आप देख पा रहे हो समावेशी विकास, ठीक है। दूसरा हमारी जो समावेशी विकास अर्थात सभी का विकास, ठीक है, हर व्यक्ति का दोस्तों क्या करना है हमको विकास। दूसरा क्या है, उत्पादकता, ठीक है, उत्पादकता ज्यादा से ज्यादा हमको क्या बढ़ानी है, उत्पादकता, ताकि आय में क्या हो, वृद्धि हो। ऊर्जा में बदलाव, क्या दोस्तों, ऊर्जा में जो हमारे परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है इसकी जगह हम उपयोग करेंगे दोस्तों अपरंपरागत, ठीक है, कौन से, अपरंपरागत। जलवायु परिवर्तन से निपटना, सबसे बड़ी बात हमको किससे निपटना है, जलवायु परिवर्तन से, जिसके कारण हम दोस्तों मौसम में बदलाव नहीं देख रहे हैं, ये महामारी का सामना नहीं कर रहे हैं, तो ऐसी चुनौतियों से निपट सके इसके लिए हमको जलवायु परिवर्तन पर भी ध्यान देना है। तो चार प्रमुख स्तंभ है इस वर्ष के बजट के। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो पीएम गति शक्ति मिशन है, ठीक है, इसी में दोस्तों बात करी गई है पीएम गति शक्ति मिशन। तो इस पीएम गति शक्ति मिशन में भी दोस्तों, ठीक है, सात इंजनों की, कितने इंजनों की, सात इंजनों की बात करी गई है। कितने इंजनों की, सात। चलिए देखते हैं। देखो पीएम गति शक्ति मिशन के तहत सात इंजन, ठीक है, सात इंजन, ठीक है, सात इंजन कौन कौन से हैं? पहला तो है दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग हम यहां पर उन्नत करेंगे। दूसरा कृषि को बढ़ावा देंगे, या कृषि में ऐसी तकनीकी लाएंगे जिससे उत्पादन की क्या हो, ज्यादा से ज्यादा हो। तीसरा रेलवे प्रणाली को मजबूत करेंगे ताकि यातायात के साधन, ठीक है, क्या हो सके, सुलभ हो सके। उत्पादन को हम ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएंगे, ज्यादा से ज्यादा उत्पादन पर कार्य करेंगे ताकि प्रति व्यक्ति आय बढ़े। रोजगार सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा, प्रत्येक व्यक्ति को यहां पर रोजगार मिले जो सबसे बड़ी चुनौती है। ऊर्जा का विकास, क्या ऊर्जा का विकास, ऐसी ऊर्जा को विकसित करना है जो पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना, ठीक है, क्या करे, कार्य करे। और बुनियादी ढांचा, आधारभूत ढांचा सबसे इंपॉर्टेंट, इस पर काम करेंगे दोस्तों। ये सात के साथ जो दोस्तों प्रमुख प्रमुख इंजन कहे गए हैं जो भारतीय अर्थव्यवस्था को क्या प्रदान करेंगे, गति प्रदान करेंगे, जो भारतीय अर्थव्यवस्था की जो ऊर्जा विकास को क्या देंगे, गति देंगे। ये भी आपको समझना है दोस्तों, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, और क्या प्रावधान किए गए बजट में मेरे दोस्त। आगे की बात अगर मैं करूं तो आप यहां पर सुनोगे दोस्तों बहुत ही बढ़िया जानकारी, आरबीआई के द्वारा डिजिटल रुपया। और दोस्तों इस वर्ष सबसे आज के समय में अगर चर्चा का विषय है क्रिप्टो करेंसी, क्या क्रिप्टो करेंसी, सुनो भाई इस बात को सुनो आप लोग ध्यान से, ध्यान से सुनना मेरी बात आप लोग, ठीक है। तो दो मिनट में दोस्तों मैं आप लोगों को पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट यहां पर क्या कर दूंगा, क्लियर कर दूंगा। देखो भाई, सबसे पहले तो दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक ने बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रावधान जारी किया। आरबीआई ने डिजिटल रुपया जारी किया। क्या किया? डिजिटल रुपया। अरे तो सर अभी भी तो हम वर्तमान में, ठीक है, हम यहाँ पर वॉलेट का उपयोग कर रहे हैं, डिजिटल लेन देन को बढ़ावा तो दे रहे हैं, इसमें ऐसा क्या खास है, इसमें ऐसा क्या खास है कि ये डिजिटल रुपया अब भी देखा जाए तो सर हम हर हर हम जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी व्यक्ति, हम पूरा का पूरा लगभग हम ऑनलाइन ही लेन देन कर रहे हैं, डिजिटल रूप से ही तो लेन देन कर रहे हैं। हमारे वॉलेट में जो पैसा आता है दोस्त, क्या जो पैसा आता है वो डिजिटल रूप से तो आता है और डिजिटल रूप से हम इसको खर्च करते हैं, फिर इसकी क्या जरूरत है? समझना दोस्तों, यही तो कॉन्सेप्ट है, इसको ही तो समझना है हमको। इस बिंदु को आप समझना मेरी बात ध्यान से। तो डिजिटल रूप रुपया जारी किया गया, क्या रुपया जारी किया गया? डिजिटल रुपया यहां पर आप देख पा रहे हो, किसके द्वारा? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। और इसका नाम वित्तीय मंत्री निर्मला सीतारमन ने क्या रखा है? डिजिटल रूपी, ठीक है। डिजिटल रूपी जारी किसने किया दोस्तों? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इसका नाम रखा। और किसके द्वारा जारी किया जाएगा दोस्तों? आरबीआई के द्वारा। तो समझना मेरी बात। अब सर डिजिटल रुपए की क्या जरूरत पड़ी जबकि हमारे पास ऑटो पहले से ही तो है, क्या आपके पास वॉलेट, तो समझना मेरी बात दोस्तों, अब भाई रोहित भार्गव के खाते में है दस हजार रुपए, ठीक है, दस हजार रुपए मेरे खाते में है, समझ में आ रही बात। अब दस हजार रुपए तो मेरे खाते में दोस्तों वॉलेट में, कहां पर है, वॉलेट में, डिजिटल रूप से, ठीक है, डिजिटल रूप से। तो क्या जरूरत पड़ गई रुपये आने की, डिजिटल रूप से है, लेकिन मुझे अगर तुरंत अभी जरूरत पड़ेगी तो मैं ये दस हजार रुपए दोस्तों कैश के रूप में निकाल लूंगा। किस रूप में, कैश के रूप में। अर्थात जो मेरे पास डिजिटल रुपया है वो दोस्तों भारत सरकार को कैश के रूप में रखना ही पड़ेगा। जब भी मुझे जरूरत पड़ेगी तो वो कैश मुझे दे दिया जाएगा। अब दोस्तों आरबीआई क्या कर रही है, नोट छापने का काम बिल्कुल रूप से बंद करना चाहती है कि अब जो आपके पास पैसा होगा वो डिजिटल रुपए में ही होगा, डिजिटल माध्यम में ही होगा। अब आपको कैश छापने की जरूरत ही नहीं है। सीधी सी बात यह है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों भले हमारे खाते में पंद्रह हजार बीस हजार रुपए हैं, लेकिन ये पैसे दोस्तों जो बैंक है उसको दोस्तों कैश के रूप में रखना ही पड़ेगा जितना हमारे खाते में है। लेकिन डिजिटल रुपी आने से आपके खाते में दोस्तों डिजिटल मुद्रा ही चलेगी। यानी आरबीआई सीधी सी सीधी सी बात है, नोट छापने का काम क्या कर रही है, बंद कर रही है। इसी को कहेंगे ब्लॉक चेन प्रणाली। कौन सी प्रणाली कहेंगे मेरे दोस्त, ब्लॉक चेन प्रणाली या ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी। तो ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी पर छापेगी आरबीआई। कौन सी टेक्नोलॉजी पर, ब्लॉक चेन। कौन सी, ब्लॉक चेन। समझ में आ रही बात, जो आप ये जो आप ये शब्द सुनते हो। अब सुनना, निर्मला सीतारमन ने, ये तो समझ में आ गया डिजिटल रुपया जारी करेंगे। निर्मला सीतारमन ने केंद्रीय बजट 2022-23 को पेश करते हुए कहा कि जो वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्ति अर्थात क्रिप्टो करेंसी अर्थात बिटकॉइन, बिटकॉइन से अगर कोई भी व्यक्ति परिसंपत्ति का हस्तांतरण करता है तो उसका 30% टैक्स लगाने की घोषणा की गई है। अर्थात आप सीधी सी बात है, भारत सरकार दोस्तों डिजिटल वर्चुअल करेंसी को वैसे तो मान्यता नहीं प्रदान कर रही थी, ठीक है, ये यह बात करें बिटकॉइन को, लेकिन अगर आप बिटकॉइन से या वर्चुअल करेंसी से कोई फायदा कमाते हो, कुछ कुछ लाभ कमाते हो, तो इसका 30% आपको देना पड़ेगा मेरे दोस्त भारत सरकार को। किसको देना पड़ेगा? भारत सरकार को। समझ में आई बात? यानी दोस्तों पहली बार वर्चुअल करेंसी पर कितना परसेंट टैक्स लगाया गया है दोस्तों? 30%, ठीक है, वित्तीय वर्ष 2022-23 के। क्या तो आप एक तरह से यहां पर क्या इसको परमिशन दे रहे हो? ठीक है, ये सोचने वाली बात है, ये चर्चा करने वाली बात है, इसलिए ये शब्द इतना चर्चा में है कि वर्चुअल करेंसी पर 30% टैक्स लगाया जाएगा। चलिए, तो हाँ भाई लगा दिया है, अब तो दोस्तों चलेगा, और इसका जो लाभ अब अगर आप कमाते हो तो 30% आपको सरकार को देना पड़ेगा मेरे दोस्त, ठीक है, बच नहीं सकते हो आप इससे। चलो बढ़ते हैं आगे, अगली बात समझते हैं। बहुत बढ़िया चीज यहां पर दोस्तों, देखो दोस्तों आप यहां पर बजट मेरे साथ पढ़ तो रहे हो, कॉन्सेप्ट भी समझते जा रहे हो हर चीज। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटे को क्या फिजिकल डिफिकल्ट, क्या फिजिकल डिफिसिट, ठीक है, राजकोषीय घाटे को जीडीपी का 6.4% लाने का लक्ष्य रखा गया है और आने वाले सीडी में, आने वाले साल में जीडीपी ग्रोथ रेट, ठीक है, जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी ग्रोथ रेट 9.27% रहने की उम्मीद है। सर हमको तो दोनों चीज समझ में नहीं आई, ये राजकोषीय घाटा क्या होता है, फिर हमको बताओ जीडीपी के बारे में राजकोषीय घाटा क्या होता है, समझना मेरी बात। चलो मैं आप लोगों को यहां पर कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं राजकोषीय घाटे का। राजकोषीय घाटा अर्थात क्या, ठीक है, राजकोषीय घाटा जिस प्रकार से दोस्तों आरबीआई, आरबीआई क्या बनाती है दोस्तों, मौद्रिक नीति। कौन सी नीति? मौद्रिक नीति, ठीक है। उसी प्रकार, ठीक, उसी प्रकार भारत सरकार भी बनाती है राजकोषीय नीति। कौन सी नीति? राजकोषीय नीति। अब सुनना, राजकोषीय घाटा अर्थात क्या, तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि सरकार को जितनी क्या प्राप्त होती आय, ठीक है, सरकार को क्या प्राप्त होती आय और व्यय का अंतर, आय और व्यय का अंतर क्या कहलाता है? राजकोषीय घाटा। सीधी सी बात, अगर भारत सरकार को आय कम प्राप्त हो रही है, यानी इनकम भारत सरकार की कम हो रही है और खर्चा बहुत ज्यादा हो रहा है, ठीक है, आय कम प्राप्त हो रही है, खर्चा बहुत ज्यादा हो रहा है, तो जो इस बीच का जो अंतर है, इस खर्चे का जो पूर्ति करने के लिए भारत सरकार क्या लेती है, ऋण लेती है, इसी को आप क्या बोलते हो, राजकोषीय घाटा बोलते हो। क्या बोलते हो, राजकोषीय घाटा। और दोस्तों चिंता का विषय है कि राजकोषीय घाटे को जीडीपी का 6.4% लाने का लक्ष्य रखा गया है। कहीं ना कहीं इसका हमको नकारात्मक प्रभाव ऐसा देखने को मिलेगा कि महंगाई बढ़ेगी, ठीक है, आम आदमी की समस्या इसमें बढ़ेगी, तो आम आदमी के लिए टैक्स प्रणाली, टैक्स भी बढ़ाया जाएगा, महंगाई भी बढ़ेगी। तो राजकोषीय घाटा समझ में आया होगा। आय अगर कम हो रही है, व्यय अगर ज्यादा हो रहा है, अर्थात दोस्तों इसको मैं एक लाइन में कह दूं क्या हो रहा है दोस्तों, राजकोषीय राजकोषीय घाटा भारत सरकार का बढ़ रहा है। और दोस्तों हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट हमने कितनी रखी है दोस्तों, 9.27%। पूछ ले आपसे परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है कि भारत सरकार ने जीडीपी ग्रोथ रेट कितने रखने का लक्ष्य रखा है, 9.27%। और केंद्र सरकार का जो पूंजीगत व्यय है, पूंजीगत व्यय रखा गया दस दशमलव अड़सठ लाख करोड़ रुपए का अनुमान है, जो जीडीपी का कितना परसेंट है, 4.1%। पूंजीगत व्यय याद रखना है हमको दस दशमलव अड़सठ लाख करोड़ रुपए जो पूंजी के रूप में यहाँ पर व्यय करेंगे हम लोग, जो हमारी जीडीपी जो हमने रखी उसका 4.1% है। और हमारी जो जीडीपी रेट रखी है दोस्तों क्या रखी है, 9.1%। और हमारा जो फिजिकल डिफिसिट है, हमारा राजकोषीय घाटा है, वो रखा गया है दोस्तों 6.4%। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप मेरे हर कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अब निर्मला सीतारमन ने इस बार, ठीक है, इनकम टैक्स, ठीक है, जो इनकम टैक्स देते हैं, आयकर देते हैं, उनके लिए कोई भी राहत नहीं, कोई भी परिवर्तन नहीं, जो चल रहा है उसी के अनुसार, ठीक है, उन्होंने बात कही। पांच बड़ी नदी जोड़ो परियोजनाएं, कितनी? पांच बड़ी नदी जोड़ो परियोजनाओं की बात कही है। दमन गंगा पिंजाल, तापी नर्मदा, गोदावरी कृष्णा, कृष्णा पेन्नार, पेन्नार कावेरी शुरू की जाएगी। पांच बड़ी नदी जोड़ो परियोजनाएं महत्वपूर्ण है दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से। अब जो दोस्तों जो हमारा रक्षा क्षेत्र है, क्या हमारा जो डिफेंस सेक्टर है, रक्षा क्षेत्र में बजट का अड़सठ फीसदी, बजट का अड़सठ फीसदी भारतीय कंपनियों के लिए सुरक्षित, अर्थात जो हम रक्षा क्षेत्र में व्यय करेंगे उसमें दोस्तों प्राथमिक अधिकार भारतीय कंपनी का है, और वो भी कितने परसेंट, अड़सठ परसेंट, यानी मेक इन इंडिया को हम यहां पर क्या देंगे, बढ़ावा। ठीक है, बाहरी कंपनी से, बाहरी कंपनियों का या विदेशी कंपनियों का हम इसमें सहयोग नहीं लेंगे, भारतीय कंपनी ही रक्षा के क्षेत्र के लिए कार्य करेगी और अड़सठ परसेंट फिक्स कर दिया। जो आपकी प्रधानमंत्री आवास योजना है, इसके लिए दोस्तों अड़तालीस हजार करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। कम से कम अस्सी लाख नए मकान बनाने की बात कही। कितने लाख? अस्सी लाख नए मकान बनाने की यहां पर बात कही है। और अगले तीन सालों में चार सौ नई वंदे भारत ट्रेनें बनाई जाएगी। कितनी भाई? चार सौ नई कितनी वंदे भारत ट्रेनें यहां पर बनाई जाएगी। ठीक है, यह भी हमको कहीं ना कहीं याद रखना है। ठीक है, महिला बाल विकास के अंतर्गत तीन योजनाएं, हालांकि योजनाएं दोस्तों बहुत महिला और बाल विकास से संबंधित है, महत्वपूर्ण है, और कुछ योजनाएं पहले से चल भी रही है। मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य और सक्षम आंगनवाड़ी टू पॉइंट जीरो। अब दोस्तों शिक्षा के क्षेत्र में व्यवसायिक शिक्षा देने के लिए पहली बार, व्यवसायिक शिक्षा देने के लिए पहली बार डिजिटल यूनिवर्सिटी के गठन की बात की। किसकी? डिजिटल यूनिवर्सिटी के गठन की बात करी है। और पीएमई विद्या योजना के तहत one class one TV programme, सुनना मेरी बात, परीक्षा में बन सकता है प्रश्न कि one class one TV programme के तहत जो चैनल है बारह से बढ़ाकर कितने कर दिए गए, दो सौ। परीक्षा में छप सकता है दोस्तों प्रश्न। ठीक है, और सभी राज्यों की एक से बारह तक की कक्षाओं को क्षेत्रीय भाषाओं में शिक्षा देने की बात कही है। और राज्यों के दोस्तों कृषि विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम में संशोधन किया जाएगा। महत्वपूर्ण है दोस्तों, पूछ ले कि राज्यों के जो राज्यों के किस पाठ्यक्रम में परिवर्तन करने की बात कही, तो जो कृषि से संबंधित पाठ्यक्रम है उनमें उनमें परिवर्तन करने की बात कही है। तो दोस्तों बारह से बढ़ाकर दो सौ नए चैनल, डिजिटल यूनिवर्सिटी, व्यवसायिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक से बारह तक के बच्चों के लिए क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा दी जाएगी और कृषि विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में संशोधन किया जाएगा। अब देखते हैं आगे दोस्तों इसमें क्या है। <clears throat> अब दोस्तों रोजगार के क्षेत्र में बात कही गई है कि साठ लाख नई नौकरियां देने की कोशिश होगी। कितने लाख? साठ लाख। ठीक है, और अगले दस साल में तीस लाख नई नौकरियां मिलेगी। अगले दस साल में कितने लाख नई नौकरियां? तीस लाख नई नौकरियां मिलेगी प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव के तहत। ठीक है, किसके तहत? पीएलआई, प्रोडक्शन इंसेंटिव लिंक के, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव पीएलआई के तहत दोस्तों चौदह क्षेत्रों में। अब बात करते हैं दोस्तों, ठीक है, फाइव जी, फाइव जी के लिए बात कही वित्त मंत्री ने कहा कि दो हज़ार बाईस में दोस्तों फाइव जी, ठीक है, फिफ्थ जनरेशन, क्या फिफ्थ जनरेशन स्पेक्ट्रम की नीलामी करेगी और फाइव जी सेवा कब से शुरुआत करने की बात कही दोस्तों, दो हज़ार तेईस से फाइव जी सेवा शुरुआत करने की बात कही है दोस्तों और ऐलान किया है कि 2025 तक देश के सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर पहुंचाए जाएंगे। ऑप्टिकल फाइबर पहुंचाने की बात कही गई है दोस्तों भारत नेट योजना के तहत, ठीक है। भारत नेट योजना की शुरुआत होती है 2017 में। जो भारत नेट योजना है इसी के तहत ऑप्टिकल फाइबर हर गांव तक पहुंचाएंगे ताकि सभी ग्राम पंचायतें किससे जुड़ सके दोस्तों, वाईफाई से, किससे जुड़ सके, नेट से। तो 2025 तक देश के सभी गांव ऑप्टिकल फाइबर से जुड़ जाएंगे। 5G technology आ जाएगी दोस्तों 2023 तक। बहुत अच्छी ये स्कीम है दोस्तों, ताकि गांव भी मजबूत होंगे और हमारा देश भी मजबूत होगा। एक महत्वपूर्ण योजना है दोस्तों पहाड़ी क्षेत्रों के लिए और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के लिए पर्वतमाला योजना की घोषणा की गई। किसकी? पर्वतमाला। यह जो योजना है पर्वतमाला पहाड़ी क्षेत्रों के लिए कार्य करेगी। किसके लिए? पहाड़ी क्षेत्रों के लिए और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के, पूर्व भारत के लिए, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए शुरू की जाएगी। और जो गंगा नदी के तट पर जो प्राकृतिक खेती कर रहे हैं उनको प्रोत्साहित करेंगे। तो पर्वतमाला योजना पहाड़ी क्षेत्रों और पूर्वोत्तर क्षेत्रों के लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। साथ ही साथ जो गंगा नदी वाला क्षेत्र है वहां पर जो प्राकृतिक कृषि करते हैं उनके लिए भी ये महत्वपूर्ण साबित होगी। बढ़ते हैं आगे दोस्तों हम लोग यहां पर देखो अब दोस्तों, अब जो बजट है इसमें हमारे मध्य प्रदेश के लिए क्या प्रावधान है, हमारे परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो मध्य प्रदेश के संदर्भ में 2005 में एक एक जो दोस्तों पहली नदी जोड़ो परियोजना शुरू की गई थी, कौन सी? केन बेतवा। कौन सी दोस्तों? केन बेतवा नदी जोड़ो परियोजना। क्या? केन बेतवा लिंक परियोजना। इसकी दोस्तों आधारशिला रखी गई थी 2005 में। इसके लिए दोस्तों बजट में आवंटन किया गया है 1400 करोड़ रुपए, ठीक है। भारत की पहली नदी पर जोड़ो परियोजना कह सकते हैं हम इसको, ठीक है। कितने भाई? 1400 करोड़ रुपए। और जो दोस्तों जो हमारा बजट में डिफेंस क्लस्टर है, रक्षा के क्षेत्र में मजबूती प्रदान करने के लिए जबलपुर की आयुध कंपनियां, जो जबलपुर में नहीं है दोस्तों आयुध कंपनियां, ठीक है, जो आपकी आयुध कंपनियां हैं, ठीक है, वहां पर निर्मित जो दोस्तों एक धनुष तोप है, धनुष तोप और सारंग तोप ने बहुत अच्छा नाम कमाया। इसी को ध्यान में रखते हुए जो जबलपुर में जो दो, जो दो, जो दोस्तों आपकी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है उसके लिए भी कार्य करने की बात की गई है। और साथ ही साथ दोस्तों बजट में इस बार पहली बार ड्रोन से कृषि करने की बात कही गई। किससे? ड्रोन से, ड्रोन से खेती करने की। हालांकि जबलपुर में दोस्तों पहले से ही दोस्तों छह माह पहले से ही, ठीक है, ड्रोन से कृषि करने की बात कह दी गई है और कृषि की भी जा रही है, वहां पर छिड़काव भी किया जा रहा है रसायनों का। तो ये दोस्तों मध्य प्रदेश के संदर्भ में बात थी। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों ये लेक्चर आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। इसको आप एक एक बिंदु को समझो और अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे दोस्तों। मिलते हैं अगली, ऐसी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।